नमस्कार दोस्तों, जब इंसान ईश्वर की बुराई करना शुरू कर दे तो समझो कि वो इंसान खुद को ईश्वर मानने लग गया है। मैडम ने नारायणी सेना का अपमान करके ये साबित कर दिया है कि खुद को ये मैडम, हाँ हाँ तोतली, अपने आप को ईश्वर मान रही है। नारायणी सेना का अपमान मतलब यदुवंशी समाज का भी अपमान है और हिंदुओं का भी अपमान है मेरे दोस्तों। नारायणी सेना और कृष्ण का अपमान इसलिए किया मैडम ने क्योंकि वो यदुवंशी समाज में पले बड़े थे, जो कि वो पिछड़े समाज से बिलोंग करते हैं। आप सबको समझ में आना चाहिए, ये तोतली मैडम आप सब लोगों को ठग रही है और हिंदुस्तान के लोगों को और हमारी परंपराओं को बदनाम कर रही है। यदुवंशी समाज युगों युगों से वीरता के लिए जाने जाते हैं। आपको यकीन नहीं, आप आज देख लीजिए हमारे आर्मी में कितने यदुवंशी समाज के हमारे भाई हैं। एक बात कहूं, दुख की बात है, डीजीपी साहब sushant rajput के केस को लड़ते लड़ते खुद का चुनाव लड़ने बैठ गए हैं। क्या होगा इस देश का? डीजीपी साहब, आप तो सुशांत को न्याय दिलाने की बात कर रहे थे, अब आप तो खुद अपने लिए न्याय मांग रहे हैं। और लिख के ले लो, अगला नंबर है चुनाव का और राज्यसभा का आपकी तोतली मैडम का, जो पूरे हिंदुस्तान की जनता को इन्होंने ठगा है, धोखा दिया है, झूठ बोलकर कि ये लोग सिर्फ सुशांत को न्याय दिलाना चाहते हैं ना। इनका फंडा चुनाव लड़ना है, वोट अपने कब्जे में लेना है और इस देश की गद्दी पर बैठना है। नारायण नारायण, क्या होगा इस देश का? मैडम आइए यहां पर ठगने सबको। सुशांत का केस तो एक बहाना है दोस्तों। सुशांत को न्याय मिले ना मिले इससे किसी को कोई लेना देना नहीं है। <laughs> दोस्तों, इन लोगों ने मेरा मुंह बंद कराने की कोशिश की, मुझ rakhi sawant को धमकी देने की कोशिश की। इनके कुछ चेले चपाटे जो है ना, <laughs> पता नहीं कौन है ये लोग। पिछड़ा समाज, यदुवंशी समाज या कोई भी और समाज के साथ गलत होगा तो आपकी ये शेरनी rakhi sawant उनका साथ जरूर देगी। शेरनी तो अकेले आती है, झुंड में तो सुअर आते हैं मैडम, समझी? नारायणी सेना और कृष्ण का अपमान करके मैडम आपने पूरा हिंदुओं का अपमान किया है। आपको लगता है कि आप नारायणी सेना और कृष्ण का अपमान करके हिंदुस्तान में चैन से जी सकती हैं, रह सकती हैं? लोग कुछ समय तक बर्दाश्त करेंगे आपको, उसके बाद नहीं करेंगे। तो अभी भी समय है, सुधर जाओ। समझ गई तोतली मैडम?